पितृपक्ष में भूलकर भी न करें इन चीज़ों का दान, वरना कभी भी पितृदोष से छुटकारा नहीं मिलेगा। पितृपक्ष में दान करना श्रेष्ठ माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि पितृपक्ष में दान करने से व्यक्ति को सौ गुना फल प्राप्त होता है। लेकिन पितृपक्ष में कुछ चीज़ों का दान करने की मनाही भी है। भूलकर भी पितृपक्ष में इन चीज़ों का दान नहीं करना चाहिए, वरना पितृदोष से कभी भी मुक्ति नहीं मिलेगी। आइए जानते हैं कि पितृपक्ष में किन चीज़ों का दान भूलकर भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि इन चीज़ों का दान करने से आपके पितर आपसे नाराज़ हो सकते हैं और आपको पितृदोष का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए पितृपक्ष में इन चीज़ों का दान भूलकर भी न करें। पितृपक्ष में इन चीज़ों की है मनाही। श्राद्ध पक्ष में कोई भी शुभ कार्य करना वर्जित माना जाता है। इन दिनों में कोई भी नई चीज़ नहीं खरीदनी चाहिए। साथ ही इस दौरान सात्विक भोजन बनाना चाहिए, तामसिक भोजन से परहेज करना चाहिए। श्राद्ध कर्म के दौरान लोहे के बर्तन में खाना पकाने से बचना चाहिए। पितृपक्ष में पीतल, तांबा या अन्य धातु के बर्तनों का प्रयोग करना चाहिए। पितृपक्ष में पीतल, तांबा या अन्य धातु के बर्तनों का प्रयोग करना चाहिए। इसके अलावा इस दौरान बाल और दाढ़ी नहीं कटवाना चाहिए। बाल और दाढ़ी कटवाने से धन की हानि होती है। श्राद्ध पक्ष में लहसुन प्याज से बना भोजन नहीं करना चाहिए। पितृपक्ष में तेल का दान नहीं करना चाहिए। ऐसी मान्यता है कि पितृपक्ष में तेल का दान करने से आपके पितर आपसे नाराज हो सकते हैं। खास करके सरसों के तेल का दान तो भूलकर भी नहीं करना चाहिए। पितृपक्ष में यदि आप कपड़े दान करना चाहते हैं तो याद रखें कि दान में सिर्फ नए कपड़े ही दें। अपने पुराने और बेकार कपड़े किसी को भी दान में नहीं दें। साथ ही जूते चप्पल भी दान न करें, क्योंकि इस तरह का दान करने से व्यक्ति पर राहु दोष और पितृ दोष लगता है, जिससे आपकी तरक्की में बाधा पैदा हो सकती है। पितृपक्ष में कई लोग बर्तन का दान करते हैं, लेकिन इस बात का ख्याल रखें कि आप लोहे के बर्तन का दान न करें। लोहे के बर्तन का दान करने से पितर आपसे नाराज हो सकते हैं और आप पर पितृदोष लग सकता है, इसीलिए स्टील के बर्तन का ही दान करें। पितृपक्ष के दौरान व्यक्ति को काले रंग के कपड़े किसी को भी दान नहीं देने चाहिए। पितृपक्ष में सफ़ेद रंग के कपड़े व्यक्ति को दान में देने चाहिए। सफ़ेद रंग के कपड़े दान करने से हमारे पूर्वज हमसे खुश होते हैं। पितृपक्ष में अन्न का दान करना बहुत ही शुभ माना गया है। साथ ही शास्त्रों में भी कहा गया है कि अन्नदान महादान होता है। पितृपक्ष में यदि आप भोजन का दान करना ही चाहते हैं तो अच्छे भोजन का दान करें और किसी को भी अपना झूठा भोजन तो बिल्कुल भी न दें। पितृपक्ष में अच्छा और शुद्ध भोजन किसी को करवाने से पितर खुश होते हैं। पितृपक्ष के दौरान क्या करें? शाम को एक सरसों के तेल का या गाय के घी का दीपक दक्षिण मुखी लो करके जलाएं। प्रतिदिन पितरों के निर्मित तर्पण करें या किसी ब्राह्मण से करवाएं। झाड़ू नहीं खरीदना चाहिए क्योंकि यह माता लक्ष्मी का प्रतीक है। झाड़ू खरीदने से आपको धन हानि हो सकती है।
नमक को भी तीक्ष्ण वस्तु माना गया है, इसीलिए इसे भी नहीं खरीदना चाहिए। दान करने के लिए पहले से ही खरीद कर रखें। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।